प्रेंड्स आप सद्धान थैंक बेलकूं बैके मैं चैनल ओलंपर के स्टड़ी दोस्तों आज काफी टाइम के बाद में हम वाइट बोर्ड पे रूबरू हो रहे हैं लगवक्त दो से तीन महीने के बाद में मैं वीडियो बना रहा हूं वाइट बोर्ड पर एक बात मैं बोलना चाहूं को कि जहां पर मेरा यह मैंनी स्टोडियो है उसके बगल में एक सड़क है बगल में चोड़ा है तो में भी आपको सामना करना पड़ जाए इसके बारे में हमागे सोचेंगे कि हमें क्या इस्टेप लेना है अगर कोई चीजे हो साकती है तो पॉसि यह सारे चीजे हैं सो मैंने आपको बताया था कि कुछ हेल्थ इशू घर में होने के वज़ास से मुझे सीटी से अपने घर पर आना पड़ा अपने गाउं पर और इसी के चलते मैं यहां पर अभी क्या है कि लगभग दो से तीन महिने का प्रोसेस है दादी जी को मैंने बत थोड़ा समय आपको बात करना चाहूंगा आज जैसे कि मैंने आपको पता है कि पैट के मुद्धे पे मैंने बात की थी और योपन संबंदित कि जो रेश्रेशन डेट है उसको रियोपन किया जा या फिर जो डेट है उसको बढ़ाया जाए स्टार्टिंग से मैंने कांपे कि मनसा क्या थी यह आपको पता है और इसी के चलते डेट अभी तक एकस्टन नहीं हुआ है ना फिर कोई ऐसी सुचना यह कि रियोपन होगा या फिर अभी यह भी सुचना नहीं है कि जो लेकपाल का एक्जाम है वो फ्री होने की सम्भावना है पेट के द्वारा ही जो है इकजाम को कराने की बात चल दिए तो देखेंगे आगे जो भी अपडेट होगा हम आपको बताएंगे फिलाल यह इंट्रोडेक्शन मेरा है कि मैं यहाँ पे वाइट बूर्ड पे अभी आजसे जो भी डेटल होगा अपडेट होगा होगा मैं आपको बता दाएंगा ठीक ह बहुत दिख्रत आएगी तो क्या होगा कि हम जो बैग्राउंड में मैं रहूंगा और वाइस वाला प्रॉसेस होता है उसको मैं कर दूँगा लेकिन फिलाहल कोई अपडेट होगा देना होगा या फिर कोई इंपोर्डेंट बात जो मुझे आपसे बतानी होगी मैं आपको डारेक्ट मैं यही से बताऊंगा ठीक है अभी तक आपने चैनल को विजिट नहीं किया है तो प्लीज चैनल को विजिट कर लिजिए और यहां पर हम लेकपाल या फिर ग्रूब दी से सम्मधित जो भी क्लासे स्टार्ट होंगी मैंने भी पोल पर डाल दिया है पिछली बा पूर के फिर में यहां तो जैसा भी होगा अगर आपको भी पॉल में बाकoration करना है डो और योघंजी है इसे चूटना नहीं चाहिए किसी भी हालत में चूटनी चाहिए क्योंकि इनके पास option और कुछ नहीं बच रहा है जो CBT2 का है उसमें अगर आप CBT1 क्रॉस की होगे आपने क्रैक किया होगा तो फिर आप CBT2 तो देने पाऊगे अदरवाइस फिर आपके पास बस एक ही सुनहरा option ज कि मैं आप लोगों के साथ में हूँ तो साथ में मैं इसलिए हूँ और मुझे यह जो गुरूबडी का एक्जाम है इसको आप लोगों को निकलवाना है यह जिमेंदारी मेरी है लेकिन आपकी जिमेंदारी बनते है कि आप जस्ट वीडियो को एक तरह से आप बन रहा है उसको भी एक्स्टेंड कर रहा हूँ मैं अप लोग पूरा पहले वीडियो देखेगा इसके बाद में आप किसी को जज कीजिए ऐसे नहीं कि आपने और आपने बोल दिया रहे सरी है तो सही नहीं है ठीक है तो यह बात भी सही नहीं है आपको पूरा वीडियो दखना पड़ेगा फिर आप किसी को जज कर सकते हूं कि यह बंदा कैसा पड़ा रहा है ना वीडियो को बहुत लंबा नहीं करेंगे यह इंट्रोड़क्शन वीडियो और क्लास में आप लोग बने रही है मैं डालूंगा वीडियो अपडेट कर अपडेट करता रहूंगा कल परसों से रेगुलरेटी स्टार्ट हो जाएगी जैसा कि अब लेकपाल का सेलमस भी नहीं आया है तो हम लोग बेट कर रहें कि सेलमस आ जाए इसके बाद में हम लोग क्लास स्टार्ट करें हैं अब यह आपको पता है कि रिजनिंग का जो पार्ट था अभी तक इसमें न कर दूंगा आपको इस कुईशन तो आप खुद कर लोगी मुझे बता कि आपका दो-चार साल का एक्सपेरियंस है ज्यादा नहीं बोलूंगा है सो मिलते एक लिए वीडियो में बहुत लोग माने करेंगे मिलते लिए वीडियो में जय हिंद